कहानी की शुरुआत में हम टीका नाम के एक आर्किटेक्चरल स्टूडेंट को देखते हैं। ये एक गरीब परिवार से है, इसी वजह से वो जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ती है वहाँ के अमीर बच्चे उसे बुली करते हैं। उसका छोटा भाई डोटा एक Movie को डायरेक्ट कर रहा होता है और वो फ्यूचर में एक प्रोड्यूसर बनना चाहता है। और इनका सबसे छोटा भाई डॉडी वो एक एलिमेंट्री स्कूल में पढ़ता है। इतनी गरीबी के बावजूद ये तीनों काफी खुश रहते हैं क्योंकि अब इन लोगों ने गरीबी में जिंदगी जीना सीख लिया है। ये लोग फ्री का खाना खाने के लिए किसी भी शादी या फिर पार्टी में घुस जाते हैं और पेट भर टेस्टी खाना खाते हैं, लेकिन कई बार ये लोग पकड़े भी जाते हैं। अब ऐसे इनकी हंसी खुशी जिंदगी चल रही होती है, लेकिन एक दिन अचानक इनके डैड की डेथ हो जाती है और ये तीनों भाई बहन पूरी तरह से टूट जाते हैं। अब उनको सब कुछ पापा के बिना ही मैनेज करना पड़ेगा। अब क्योंकि उनके डैड की डेथ हो गई है, दोनों डिसाइड करते हैं कि वो लोग अपना काम छोड़कर जॉब करनी स्टार्ट करेंगे ताकि ये दोनों घर का खर्चा उठा सकें। पर उनकी माँ बोलती है कि तुम्हारे पापा तुम लोगों को सक्सेसफुल देखना चाहते थे, वो लोग तुम्हें पढ़ा लिखा कर अच्छा आदमी बनाना चाहते थे, इसीलिए तुम खूब पढ़ो और अपने पापा का नाम रोशन करो। अब अगले दिन एक लॉयर और उसका असिस्टेंट आते हैं। अब अगले दिन टीका के घर में लॉयर और उसका असिस्टेंट आते हैं। वो उनकी फैमिली को उनके पिता के द्वारा बनाया गया एक वीडियो दिखाते हैं, जिस वीडियो में उनके पापा बताते हैं कि मैं आप सबसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। दरअसल मैं अपने देश इंडोनेशिया के सबसे अमीर परिवारों में से एक हूँ। इक्कीस साल से मैं तुम लोगों के साथ एक सिंपल लाइफ गुजार रहा था, अपनी असली पहचान छिपाकर, ताकि मेरी पत्नी और बच्चे एक सिंपल लाइफ जीना सीखें और आत्मनिर्भर बने। वो बताते हैं कि मेरी डेथ के बाद मेरी सारी प्रॉपर्टी और पैसे मेरी पत्नी और मेरे बच्चों को मिले ताकि वो अमीरों की जिंदगी भी जी सकें। अब ये बातें सुनकर उन्हें बिल्कुल भी यकीन नहीं होता, जिसके बाद वो सभी बैंक में चेक करने जाते हैं तो उनके होश उड़ जाते हैं क्योंकि उनको बैंक से पाँच सौ मिलियन रुपए मिलते हैं। ऊपर से उन्हें ये भी बताया जाता है कि आगे से जरूरत पड़ने पर इन्हें और भी पैसे मिल जाएंगे। अब अगर कोई भी इतने सारे पैसे एक साथ देख ले तो वो पागलों जैसी हरकतें तो करेगा ही। अब ये सभी बैंक से पाँच सौ मिलियन निकालकर खर्च करना स्टार्ट कर देते हैं। ये तुरंत ही एक लग्जरी होटल में जाते हैं, लेकिन वहाँ पर पांच लोगों की जरूरत होती है, लेकिन ये सभी चार लोग होते हैं। इसी वजह से ये लोग वहाँ पर पड़े भिखारी को उठा लेते हैं और उसे अपने साथ रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए ले जाते हैं। खाना खाने के बाद ये सभी शॉपिंग मॉल जाते हैं, जहाँ पर ये लोग अपने लिए कपड़े और काफी सारी लग्जरी चीजें खरीदते हैं। अब अगले दिन डॉडी अपने महंगे शूज पहनकर अपनी स्कूल जाता है तो सभी लोग उसकी काफी ज्यादा इज्जत करते हैं। अब हम बानियू को देखते हैं जो कि टीका का बॉयफ्रेंड है, उसकी बाइक खराब हो जाती है। अब क्योंकि टीका के पास अंधी दौलत है, इसी वजह से वो अपने बॉयफ्रेंड बानियू को एक न्यू स्पोर्ट बाइक खरीद कर गिफ्ट कर देती है। लेकिन बानियू उस बाइक को अपने पास नहीं रखता, वो उस बाइक को टीका को वापस कर देता है। वो बोलता है कि मैंने अपनी इस गाड़ी को खून पसीने की मेहनत से कमाया है और मैं तुमसे कोई फ्री की चीज नहीं चाहता। अब टीका की फैमिली के पास जब इतना ज्यादा पैसा आ जाता है तो ये लोग फिजूल खर्ची के हदें पार कर देते हैं और इसी वजह से उनके पूरे पाँच सौ मिलियन भी खत्म हो जाते हैं। अब दोबारा से उनके पास वही लॉयर आता है और वो फिर से उनको उनके डैड का वीडियो दिखाता है, जिसमें उनके डैड बोलते हैं कि अब उनको पंद्रह मिलियन और भी रुपए मिलेंगे, जिसके बाद वो उन पैसों को भी निकालकर मौज करने लगते हैं। वो फिर से अंधाधुंध खर्चा करने लगते हैं। वो बेवजह आठ मिलियन के घर खरीदते हैं। वो तीन स्पोर्ट्स कार भी खरीदते हैं, जबकि उनमें से किसी को भी कार चलानी नहीं आती। अब टीका के कॉलेज मेट्स उसको बुली नहीं करते बल्कि उसके फैन हो गए हैं और टीका ने भी अपने पुराने दोस्तों को छोड़कर नए अमीर दोस्त बना लिए हैं क्योंकि उसके पुराने दोस्त काफी गरीब थे। इसी वजह से टीका अपने फिजिक्स ओलंपियाड की तैयारी भी नहीं कर पाती जिसमें वो पार्टिसिपेट करने वाली थी। अब बानियो टीका से नाराज होता है कि उसने बानियो को एक स्पोर्ट्स बाइक दिलाकर उसकी बेइज्जती की है, लेकिन टीका उससे माफी मांगती है और कहती है मैं दोबारा से ऐसा कुछ नहीं करूंगी और वो भी उसे माफ कर देता है। अब डेटा का थिएटर परफॉर्मेंस भी पास आ रहा होता है, लेकिन अब उसके पास इतने पैसे आ गए हैं कि वो अपने एक्टर्स को मुंह मांगी रकम देने के लिए तैयार हो जाता है। उसे ऐसा लगता है कि उसके पैसे कभी खत्म ही नहीं होंगे। अब उनकी माँ भी जो पहले गिन गिन के पैसा खर्च करती थी वो भी अब अंधाधुंध पैसा खर्चने लगी है। वो सोशल मीडिया में वायरल होने और अपने वीडियोस को वायरल करने में काफी सारा पैसा खर्च कर देती है। डेटा अपने फादर के पैसों के भरोसे अपना थिएटर परफॉर्मेंस लॉन्च करता है और इधर टिका को भी शराब की लत लग जाती है। अब एक दिन अचानक फिर से वही लॉयर आकर उन तीनों को उनके पिता का वीडियो दिखाता है, जिसमें वो बताता है कि अब मेरी पूरी दौलत खत्म हो चुकी है। अब क्योंकि इन सभी ने वो सारे पैसे खर्च कर दिए थे, जिसके बाद अब इनके पास एक भी पैसे नहीं बचते और ये फिर से रोड में आ जाते हैं। पहले ये लोग गरीब थे तो ये लोग पैसे सोच समझ कर खर्च करते थे, लेकिन अब इन लोगों को लग्जरी लाइफ जीने की आदत पड़ गई है तो अब इन लोगों को समझ में नहीं आता कि ये लोग करें क्या। अब इसी वजह से टिका के अमीर दोस्त उसे धीरे धीरे करके छोड़ के जाने लगते हैं। अब डॉडी पर भी इसका बहुत बुरा असर पड़ने लगता है। अब एक दिन टिका पब में मुंह लटकाए हुए खड़ी होती है, तभी उसके अमीर दोस्त उसे फिर से बुली करके बोलते हैं, तुम जैसे होशियार दोस्त को पार्टी में नहीं होना चाहिए, तुम्हें तो अपने ओलंपियाड की तैयारी करनी चाहिए, ये पार्टी अब तुम्हारे बस की नहीं है। तब टिका रियलाइज करती है कि उसे अपनी आदतें बदलनी चाहिए और ओलंपियाड की तैयारी करनी चाहिए। अब टिका अपने पुराने फ्रेंड्स के पास जाती है और उनसे माफी मांगती है। अब उनकी माँ भी सुधर जाती है और वो गरीबों की हेल्प करने लगती है और डेटा भी कहीं से पैसों का इंतजाम करके अपना थिएटर परफॉर्मेंस लॉन्च करता है। अब टिका की माँ चैरिटी परफॉर्मेंस लॉन्च कर रही होती है, जिसकी वजह से वहाँ पर बहुत सारे गरीब लोग आ जाते हैं और धक्का मुक्की में काफी सारे लोग घायल भी हो जाते हैं। अब टिका को भी इंडोनेशियन पुलिस पकड़ लेती है क्योंकि उसके अमीर फ्रेंड्स ड्रग्स यूज करती हैं। अब इधर डेटा का शो भी बीच में रुक जाता है क्योंकि एक पॉलिटिशियन जिसने डेटा का शो लॉन्च करने के लिए उसे पैसे दिए थे वो बीच में उसे धोखा दे देता है। अब जब इधर टिका का ड्रग टेस्ट होता है तो वो नेगेटिव आता है, इसी वजह से टिका को वापस घर जाने दिया जाता है। अब इनके साथ इतने बुरे हालात चल ही रहे होते हैं कि तभी वही लॉयर एक और आदमी को लेकर आता है जो खुद को टिका के डैड का छोटा भाई बताता है और उनकी सारी प्रॉपर्टी पर अपना हक जमाने लगता है। अब उनके पास और कोई रास्ता भी नहीं होता, इसी वजह से वो लोग अपनी सारी प्रॉपर्टी उसी आदमी के नाम कर देते हैं। अब इन्हें सबक मिल चुका है कि धन दौलत कोई परमानेंट चीज नहीं है, आज है तो कल नहीं, पैसे की खुशी ज्यादा दिन तक नहीं चलती। अब इनके पास और कोई ऑप्शन नहीं होता, जिसकी वजह से ये लोग अपने पुराने घर में वापस आ जाते हैं और ये फिर से वैसी पुरानी जिंदगी जीने लगते हैं। अब टीका और बानियों की जल्दी शादी होने वाली है। अब इन सबने अपनी असली सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लिया होता है। तभी इनके पास वो लॉयर फिर से आता है और उन्हें फिर से एक वीडियो दिखाता है जिसमें टीका के फादर बोलते हैं, मैंने अचानक अपने भाई को बेचकर तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी छीन ली है, इसी वजह से तुम मुझे माफ कर दो। तब इन्हें पता चलता है कि जो आदमी इनके चाचू बनकर आया था वो इनके चाचू नहीं बल्कि उनके डैड का एक दोस्त है और पापा भी अभी मरे नहीं, वो अभी जिंदा है। वो उन्हें बताते हैं कि मैं तुम लोगों को प्रैक्टिकली सिखाना चाहता था कि बहुत ज्यादा पैसे सेहत के लिए ही नहीं बल्कि दिमाग के लिए भी बहुत ज्यादा हानिकारक होते हैं और पैसों की वजह से खोई फ्रेंडशिप और रिश्ते कभी वापस नहीं मिलते। और इसी के साथ इन लोगों को यहाँ पर सीख मिल जाती है और ये Movie भी यहीं पर एंड हो जाती है।